आल्राइट गाइस, तो गॉड्जिल वर्सेस कॉंग आने में एक हपता बाकी है और अब समय आगया है गॉड्जिल वर्सेस कॉंग की स्टोरी प्लोट रिवील करने का और मैं अपने वीवर से कहना चाहूँगा कि इस वीडियो में हो सकते हैं कुछ बड़े स्पोईलर्स तो जो भी लोग 24 मार्स तक का वेट करना चाते हैं वो इस वीडियो को आगे ना देखें तो पहली पोटेंशन स्टोरी मैं एक वीडियो में डिसकस कर चुका हूँ और अब बारी है दूसरी फाइनल स्टोरी की तो बिना किसी देरी के लेट्स गेट इन्टु इट जीजुस, गुद दिखाए जाए जाएगा कि कैसे गुद्ध करेडिट सेक्वेंस के जो गॉड़ुला 14 और कॉंग स्कल आइलेंड के हैं और इन क्लिप्स में दिखाए जाएगा कि कैसे गॉड़ुला और कॉंग ने बाकी टाइटन्स को डिफीट किया और वो लास्ट टू स्टैंडिक पचे हैं इसके बाद एक्चल मुवी स्टार्ट होती है कि कॉंग आइलेंड पर उठता है सन को इंजॉय करता है और उसके बाद वाटरफॉल में नहाने जाता है फिर एक ट्री को ग्रैप करता है और जिया दोड़ कर आती है कॉंग के पास में और उसे उसकी डॉल दिखाती है लेकि जहां से मोनार्क कॉंग पर हर समय नजर रखे हुए रहते हैं इसके बाद हमें दिखाई देता है एपेक्स का एक बेस जहां पर कुछ एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं और इनी एक्सपेरिमेंट के बीच में वहां के साइंटिस्ट को कुछ अजीब सा आभास होता है और इसस एपेक्स बेस में चुपचाप से गुसता है और वहां से गौड़जला के अटेक की कुछ फुटेजेस चुरा ले और इन फुटेजेस में वह पाता है कि एक जैंट मेटल बॉक्स था और बाद में उसे पता चलता है कि वह बॉक्स कुछ और नहीं और का है दूसरी और है कि आपने भी देखा था कि गौड़जला हमारे प्रोटक्टर है मॉम ने भी यह देखा था और कुछ है जो गौड़जला को प्रवोक कर रहा है जो हम देख नहीं पा रहे हैं मार्क मेडिसन से कहता है यह क्रियेचर है और इनका भीवियर चेंज हो सकता है इंसानों जैस फिरा में देखाए देता है नेथन लिंड नेथन लिंड अपने काम से थका हुआ एक साइन्टिस्ट है जिसने हॉल वर्ट के उपर एक बुत लिकी हुई है नेथन अपने काम से इसलिए थक गया था क्योंकि कुछ सालों पहले एटलांटिका में उसका भाई हॉल वर्थ की याद दिलाता है और कहता है कि उसे यकीन है कि कॉंग फॉलो अर्ट के अंदर जाकर अपनी नैचरल इंस्टिंट से वो सब कुछ डूम सकता है तो हमें जरुवत है कॉंग को अट्लैंटिका ले जाने की और उसे फॉलो करने की क्योंकि कॉंग ही है जो हमें उन गुफाओं से अलो अर्ट तक ले की जा सकता है और वॉल्टर नेतिस्टा कहता है कि इस मिशन का पूरा प्रचा वो उठाएगा यहां मैडिसन बार्नी के और लां कोटकाफ सुनती है जिस्ते उसे बरोस और जाता है कि बार्नी ही है जो उसकी मदद कर सकता है गौडजला के अटैक करने के पीछे के असनी कारण को जानने में और वो अपने दोस जॉश को पन्वेस करती है कि वो बार्णी को ढूणने में उसकी मदद करे नेतन अब स्कल आइलेंड पर पहुँच जाता है और वहाँ पर वो एलीन एंडूसन होता है नेतन अइलेंड को पहले से ही जानता था और यहाँ पर आइलेंड के थूरू नेतन की मुलाका जिया से होती है जो स्कल आइलेंड के नेटिव लोगों में से आखरी बची हुई सदस्य है इसके बाद नेथन और आइलीन में बहास हो जाती है कॉंग को लिकर क्योंकि आइलीन नहीं चाहती है कि लोग कॉंग का अपनी फाइदे के लिए यूज करें और उसे पता है कि अगर टाइटन्स के साथ छेड़ चाड़ करना चलू किया तो किंग आफ दा मॉंस्टर गॉड्जिला इसके खलाब जरूर रेक्शन लेगा और गॉड्जिला कॉंग के लिए जरूर आएगा लेकिन नेथन आइलीन को कंवेंस कर लेता है ये कहकर कि हुशता है कि हॉलो आर्थ में कॉंग को उसीती तरह के टाइटन मिल जाए और वो अकेला नहीं रहे मेडिसन और जोश बार्णी को ढूंड लेते हैं पहले तो बार्णी इन लोगों पर शक करता है लेकिन बाद में इन पर भरूसा करने लगता है मेडिसन बार्णी को बूलती है कि कुछ तो है जो गौडजला को परिशान कर रहा है जिसके कारण गौडजला ऐसा भेव कर रहा है और बार्णी भी उसकी बात को एकरी करता है चौश बार्णी को पूसता है कि तुमने अपने पास में गन क्यों रखी है क्योंकि वो उसके चेस्ट पर गन रखने का हॉल्स्टर बंदा हुआ देखता है बार्णी हॉल्स्टर में इसे गन की जगे बॉटल निकालता है और कहता है कि जिस दिन से उसकी वाइप इस दुनिया से उसे ठोड़ कर चली गई उस दिन से ये बॉटल उसकी पास में है और उसने इस बॉटल को अभी तक पीकर खतम नहीं किया और बार्नी कहता है कि मैं ऐसे उस दिन पीकर खतम करूँगा जिस दिन मैं सच्चाई का पता लगा कर इन सब चीजों को खतम कर दूँगा दुसरी और मोनार के लोग स्कल आइलेंड में कौंग को ले जाने की तैयारी कर रहे होते हैं इसके लिए कौंग को जिस चैंबर में इन लोगों ने बंद करके रखा है उस चैंबर में विहोशी की कैस छोड़ देते हैं जिससे कौंग विहोश हो जाता है और कौंग को जैसे तैसे करके ये लोग ऐरक्राप्ट कैरियर में लाकर चेनों से बांद देते हैं और कौंग को लेकर वहां से निकल जाते हैं माया सिमन्स जो वाटर सिमन्स की बेटी है, वो नेथन के पास में आती है और कहती है कि वो अपने फादर के हर एक मिशन की देखवाल करती है और वो इस तरीके से उन लोगों को जुआइन कर लेती है। बाद में जब कॉंग को होश आता है तो अपने आपको बंदा हुआ पाकर कॉंग बहुत जाता परिशान हो जाता है और चिलाने लगता है। ये देखकर जिया कॉंग के पास में जाती है और कॉंग को ऐसे हालत में देखकर खुद भी बहुत परिशान होने लगती है। लेकिन कॉंग को देखके वो स्माइल करती है, ये स्माइल देखकर कॉंग थोड़ा शांत हो जाता है, और कॉंग की तरप अपनी उंगली बढ़ाती है, कॉंग भी सेन तरीके से जिया को रिपलाई करने की कुशिश करता है, बाइलीन पीछे से ये सब देख रही होती है, और कॉंग ने प्रॉमिस किया है कि वो जिया की हमेशा दिक्भाल करेगा और हमेशा उसे दूसरे खतरों से प्रोटेट करेगा ये देखकर आईलीन जिया की तरफ आगे बढ़ने लगती है क्योंकि उसे लगता है कि कॉंग जिया को नुकसान पहुंचा सकता है और उसके पास में पहुँच कर वो जिया को खीच लेती है और कहती है कि यहां क्या कर रही हो यह जगे सेफ नहीं है जिया कॉंग की तरफ इशारा करती है और बोलती है कि कॉंग यहां पर खुश नहीं है कॉंग वदास है और बहुत गुस्सा भी है आईलीन जिया को बोलती है क्योंकि वो समझ चुछ नहीं सकता कि हम लोग उसकी मदद कर रहे हैं लेकिन जी अथ आललीन को कहती है कि कॉंग तुम लोगों पर भरुसा नहीं करता आईलीन उसको बोलती है कि तुम्हें ये कैसे पता है तो जिया बोलती है कि उसने मुझे पताया और यहाँ पर पहड़ी बार नेथन माया सिमन्स कॉंग को साइन लेग्मिज में बात करते हुए देखते है जब ही अपने राष्टे के बीच में होते हैं तो अब इन लोगों को और कौंग को भी आवास हो जाता है कि कुछ इनकी तरब आ रहा है और जिस चीज़ का इन लोगों को डर था यह वह ही है यह है गौड़जिला और गौड़जला के हावा उसे ऐसा लग रहा है कि वो रुकने वाला नहीं है मौनार्ग के प्लेन और शिप त्यार हो जाते हैं गौड़जला पर अटेक करने के लिए लेकिन यह सब गौड़जला के सामें वेकार साबित होते हैं और गौड़जला अपनी पूच के सारे ही इनके प्लेन सकार शिप को तहस नहस कर देता है शिप तबा करने के बाद में गौड़जला आगे स्विम करता है और एक जहाज का एंकर पॉइंट उसकी पूच में फच जाता है और वो जहाज का आदा हिस्सा भी उसके साथ साथ बहने लगता है यहां कौण अपनी जंजीरों को तोड़नी की कोशिश करता है लेकिन वो बंदा हुआ उता है और गौड़जला उसकी तरह बढ़ता ही जाता है गौड़जला अपने साथ साथ उस शिप को भी ऐसे खीच रहा है जैसे कोई खिलोना हो कौण भी देकर चिलाता है और गौड़जला अंदर डाइब कर लेता है और पानी के अंदर चला जाता है कौण भी कन्फ्यूज है कि गौड़जला कहा है वो चिलाता है और इतने में गॉड्जिला का इंपैक्ट होता है जिससे कॉंग के शिप पलट जाती है और कॉंग पानी के अंदर आ जाता है कॉंग के साथ साथ शिप के अंदर के लोगों का भी बुरा हाल है कॉंग स्ट्रॉकल कर रहा है पानी के अंदर कि कैसे वो बाहर निकले और गॉड़ुला पानी के अंदर से ही कॉंग के ओपर हमला करने के लिए बिल्कुल तयार है। जैसे दैसे करके कॉंग वापस शिप पे अपनी वापसी करता है और अपनी चेंज को तोड़ने की कोशिश करना चालू करतेता है। मुनार के प्लेंस लगातार गॉड़ुला पे हमला करते रहते हैं जिससे कॉंग को थोड़ा समय मिल जाता है अपने आपको चेंज से आजाद करनी का और गॉड़ुला और कॉंग की भीशन लड़ाई चालू हो जाती है। गॉड़ुला भी एरक्राफ केरियर के उपर चड़ जाता है और वहां चड़ कर कॉंग के सामने खड़ा हो जाता है। लेकिन कॉंग अपने पंच के साब तेयार रहता है और गॉड़ुला पर हमला कर देता है। कॉंग को यह ऐसास हो जाता है कि अगर उसे गॉड़जला से बचे रहना है तो उसे जहां तक हो सके पानी के उपर ही रहना पड़ेगा लेकिन यह ज़ादे दिर नहीं चल पता और गॉड़जला अपने आटमी ग्रीट का यूज़ करके शिप को बड़ा डालता है इस इंपेक्ट से कॉंग में भियोश हो जाता है और एक एरक्राट केरियर पर जाकर गिर जाता है मिलेटरी और मोनार्ट तुरं समझ जाते कि गॉड़जला से मुकाबला करना इंपॉसिबल है तब वो अपने सारे वीपन्स और शिप को आफ कर देते हैं जिससे गॉड़जला को लगे कि सब कुछ खतम हो चुका है और उनका ये प्लान काम कर जाता है और गॉड़जला वहाँ से चला जाता है और पानी के राते से ना जाने का डिसाइड करते हैं बार्णी मेडिसन और जॉस को फ्लोरिडा के एपेक्स बेस पर लिकर जाता है और बताता है कि उसने एक बड़ा मेटल का बॉक्स देखा था लेकिन जब तक ये लोग वहाँ पहुंचते हैं वहाँ पर इने कुछ नहीं मिलता नेथन आयलेन और इनकी टीम कॉंग को एटलैंटिका हेलिकॉप्टर में नैट से कैरी करके लेकर जाते हैं एटलैंटिका पहुंचके कॉंग को जिया के थुरू कन्वेंस किया जाता है कि वो उन गुफाओं में जाए यह गुफाएं और वर्त का रास्ता है वहाँ उसे उसकी फैमली मिलेगी और कॉंग निकल पड़ता है अपनी जनली पे और बाकी लोग भी कॉंग को फॉलो करने लगते हैं दूसे तरफ बार्मी मैडिसन और जॉस एपैस बेस के बेस्मेंट के कुपिया जगे पर बहुत जाते हैं जहां पर यह लोग इसकल क्लॉलर के अंडे ढून लेते हैं और एकदम से यह प्लेट फॉर्म हिलने लगता है और बार्मी मैडिसन जॉस और यह अंडे एक अंडर ग्राउंड टर्नल गे अंदर गिर जाते हैं और यह टर्नल सीला फ्रोडिडा को होंग कॉंग कॉंग से करता है कॉंग सभी को लीड करते हुए हॉलोर तक पहुंच जाता है यहां का एट्मास्ट्रेयर काफी हग तक स्कल आइलन जैसा है सदलने लोगों के शिप पर वारबैट्स का अटैक होता है और कॉंग वारबैट्स से फाइट करके उन्हें डिफिल्ट करके सभी को बचाता है इसके बाद में कॉंग अपने हॉलोर की जनर्मी कंटीनू कर देता है फिर कॉंग एक बड़ी गुफा में पहुंचता है जहां पर उसे एक हैंड प्रिंट दिखता है जो उसी के हाथ जैसा होता है और वो उसको फॉलो करता है और एक थ्रोन रूम में पहुंच जाता है जहां पर वो एक ancient throne देखता है जिससे उसे अंदाजा हो जाता है कि ये जगे एक समय पर कौंग प्रजाती का घर गवा करता था और जिया को कॉंग बताता है यही उसका असली घर है और कॉंग थोन पर बैट जाता है एक राजा की तरह और उसके आसपास ब्लू लावा की तरह दिखने वाली एनरजी चटानों पर चमकने रखती है बानी, मैडिसन और जॉज उस हाइटेक टरनल के कारण होंग कॉंग कोंग के बेस में पहुँच जाते हैं जहां पर उन्हें मेका गॉड्जिला दिखाई देता है इसी बीच में स्कल क्लॉरर का एक एक जाता है और उसमें से स्कल क्लॉरर का एक बच्चा निकल जाता है कर दो करता है रेन बाहर निकलता है और वाल्टर से बात करता है वाल्टर सिमेंस कहता है अप्लोड करने के लिए भीज देते हैं अब फाइनली गॉड़्जला होंग कॉंच जाता है और होंग कॉंच कर वो एक जगे पर रुपता है उसे कुछ सेंस होता है तो वो ग्राउन में अपनी आपनी आपनी ब्रीथ छोड़ता है जो ग्राउन से होते हुए स्चीता औरोवार टक जाती है गॉड़्जला के इस एपक्ट से कॉंच का थ्रोंग रूम धीरे धीरे गिरने लगता है और कॉंच पर बैट जैसे दिखने वाले क्रियेचर्स अटैक कर देते हैं कॉंच उनसे फाइट करता है एक दूसरे के सामने आकर खड़े हो जाते है और इनका महा मुकाबला अब शुरू होने वाला है और इनकी लड़ाई के शुरुवात में कॉंच गॉड़्जला पर बहुत भारी पड़ता है एक के बाद एक स्ट्रॉंग ब्लोव गॉड़्जला के उपर मारता जाता है और नेथन ये देखकर कहता है कि मेरे खयाल से दूसरा रौन कॉंच जीत गया है बार्नी मैडिसन और जॉश गिदोरा का सर ढून लेते हैं और बार्नी को रेलाइज होता है कि ये लोग गिदोरा का दिये ने मेका गॉड़्जला को चलाने के लिए यूज कर रहे हैं ये लोग अपनी इन्वेस्टिकेशन जारी रखते हैं लेकिन बाद में पकड़े जाते हैं दूसरी रोग गॉड़्जला वापस ओड़ जाता है और फिर से कौंग के साथ ने फाइट करना स्टार्ट कर देता है वही मेका गॉड़्जला का अपलोड कम्प्लीट हो जाता है रेन वान करता है कि इन्हें होलोड के टेक्नॉलिजी की कैपिसिटी नहीं पता है लेकिन वाल्टर उसे इग्नॉर करके उसे सर के अंदर जाने क्या ओर्डर देता है वाल्टर अपने कंट्रोल रूम में बार्नी मैडिशन जौस दे को बताता है कि वो सभी टाइटन्स को खतम कर देना चाता है क्योंकि वो इस दुनिया में रहने लाहिक नहीं है और उसके बनाए गए मेकैनिकल टाइटन्स ही दुनिया पर राज करेंगे मेका गॉडजला आउट अप कंट्रोल हो जाता है और इसके शौक से कितोरा के सकल में बैठा रेन मारा जाता है और मेका गॉडजला जाग जाता है अपने खुद के दिमाग के साथ में और वो वोल्टर को भी मार देता है दूसरी और कॉंग और गॉडजला की लडाई जारी है और अब गॉडजला कॉंग के बस के बहार हो चुका है और Godzilla अपने new ability दिखाता है जिसमें वो अपने दोनों पैरों के साथ साथ हाथों को भी ground पर रख लेता है और Kong के ओपर ऐसा impact करता है कि Kong चारों खाने शित हो जाता है उसी समय विक्टोरिया मॉन्टेन पे एक प्लास्ट होता है और Mecha Godzilla वहाँ से city में entry कर लेता है और Godzilla को समझ पाइस के पहले ही Godzilla पर अटेकर देता है Mecha Godzilla बहुत powerful है और Godzilla Mecha Godzilla से लड़ने में बिलकुल आसाहाय दिखाई देता है J.I.L.E.N. से बोल रही है कि Kong मर रहा है उसकी heart rate धिरे धिरे slow होती जा रही है Bani Jaws और Medicine से बोलता है कि हमें कुछ help करनी चाहिए और Jaws Mecha Godzilla के computer को hack करने के कोशिश करने लगता है दूसरी और Mecha Godzilla continue Godzilla पर वार पर वार किये जा रहा है और Godzilla की हालत खराब होती जा रही है नेतरोर आइलेंड Kong की heartbeat को बढ़ाने के लिए Heave जो Hollow Earth में जाने के लिए यूज की थी उसे Kong के चैस्ट के उपर फोर देता है ये धामा का defibrillator का काम करता है और Kong वापस जाग जाता है Godzilla और Kong टीमप परके Mecha Godzilla से लड़ने लगते हैं However, Mecha Godzilla Godzilla को जमीन पर नॉक आउट कर देता है और Kong को एक हाँ से पकड़ कर दूसरे हाथ को ड्रिल मशीन जैसा मुकीला बना कर Kong को मानने के लिए तयार है यहाँ Josh कम्पीटर को हैक कर दिये कोशिश कर रहा है वहीं दूसरी और Mecha Godzilla कौंग के सर को ड्रिल करने के लिए तयार है बार्नी सोचता है कि हम सब मरने वाले हैं तो वो अपनी बोटल निकाल कर फीने की तयारी करने लगता है Josh यह देखकर बोलता है और वो बार्नी से बोटल लेकर अलकोहल पूरे कम्पीटर पर गिरा देता है जिससे कम्पीटर में शॉर्ट सर्केट हो जाता है और Mecha Godzilla का ड्रिल रुख जाता है जमीन पे पड़ा हुआ Godzilla यह देखकर अपने सर उठाता है और कौंग के साथ में आई कॉंटेट करता है उसके बाद गौडजला अपनी ऑटमें बीट कौंग की एक्स के उपर छोड़ता है और कौंग की एक्स पूरी तरीके से मैकसिमम पावर में रिचार्ज हो जाती है और कौंग अपनी एक्स से मेगा गौडजला का सर और उसकी स्पाइन के तुकड़े तुकड़े कर देता है बारनी मैडिसन और जौश मार्ट रसल के साथ में वापस उनाइट हो जाते है गौडजला फाइनली उठता है और गौडजला और कौंग एक दूसरे को देखते हैं कौंग अपनी एक्स जमीन पर ड्रॉप कर देता है गौडजला रोर करता है और गौडजला फ्लीस खुली ओशियन के अंदर लोट जाता है और आखली में आलीन और जी आप कौंग खो स्कल आइलेंड मेर देखते हैं कौंग स्कल आइलेंड की एक उची पहाड़ी पर खड़ा होके संग की तरब देख रहा होता है और गौडजला वर्सिस कौंग का टाइटन आ जाता है काफी रिसर्च के बाद मैं इस पोटेंशन स्टोरी लाइन पर पहुँचा और जो मैंने आप सब लोगों से शेर करी और गौडजला वर्सिस कौंग की असली स्टोरी क्या है वो तो हमें 24 मार्च को पता चढ़ी जाएगी लेकिन इस स्टोरी लाइन के हिसाब से गौडजला दोनों बैटल जीतेगा लेकिन कौंग को जरा भी कमजोर नहीं दिखाये गया है कौडजला भले ही बैटल जीतेगा लेकिन मेका गौडजला जो रियल थ्रेट है उसे कौंग मारेगा और दोनों प्रैटन्स के फैंस खुची खुची अपने अपने टैटन्स को देखकर ट्रेडर से बाहर निकलेंगे आपको ये स्टोरी कैसी लगी है इस वीडियो में फिलाल इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए टेक केर गाइस